अमेरिका ने जापान के हिरोशिमा व नागासाकी पर कब बम गिराया? सन 1945 में। धुरी राष्ट्रों की अगुवाई कौन कौन से देश कर रहे थे? जर्मनी, इटली और जापान। मित्र राष्ट्रों की अगुवाई कौन कौन से देश कर रहे थे? अमेरिका, फ्रांस और रूस। किन दो महाशक्तियों का वर्चस्व शीत युद्ध के केंद्र में था? संयुक्त राज्य अमेरिका और सोवियत रूस। शीत युद्ध के दौरान पूर्वी गठबंधन का अगुवा कौन था? सोवियत रूस। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व राजनीति के दो ध्रुव कौन कौन से थे? अमेरिका और सोवियत संघ थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, अप्रैल उन्नीस सौ उनचास में नाटो की स्थापना हुई, उसमें कितने देश शामिल हुए थे? बारह देश। वार्सा संधि की अगुवाई किसने की और इसकी स्थापना कब हुई? सोवियत संघ ने सन उन्नीस सौ पचपन ईस्वी में। ध्रुवीय विश्व का आरंभ कब हुआ? आंसर 1945 के बाद हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन, शीत युद्ध के प्रति भारत की क्या नीति थी? सक्रिय और हस्तक्षेप। नेक्स्ट क्वेश्चन, सन उन्नीस सौ बहत्तर में संयुक्त राष्ट्र संघ की बैठक में वैश्विक व्यापार प्रणाली में सुधार संबंधी कौन सी रिपोर्ट प्रस्तुत की गई? Towards the new policy for development. शीत युद्ध के दौरान जर्मनी का एकीकरण किस वर्ष में हुआ? तीन अक्टूबर उन्नीस सौ नब्बे को हुआ। सोवियत संघ का विघटन कब हुआ? आंसर 25 दिसंबर उन्नीस सौ इक्यानवे को। नेक्स्ट क्वेश्चन, शीत युद्ध का प्रतीक बर्लिन की दीवार पूर्वी जर्मनी द्वारा कब गिराई गई थी? उन्नीस सौ नवासी ईस्वी में, 1989 में। नेक्स्ट, 150 किलोमीटर लंबी बर्लिन की दीवार कब बनाई गई थी? सन उन्नीस सौ इक्यावन में। नेक्स्ट, किस वर्ष की समाजवादी क्रांति के पश्चात यूएसएसआर अस्तित्व में आया? सन 1917 की क्रांति के बाद। सोवियत संघ ने अफगानिस्तान में हस्तक्षेप कब किया? 1979 ईस्वी में किया। नेक्स्ट क्वेश्चन, साम्यवादी सोवियत गणराज्य के विघटन के बाद किसको सोवियत संघ का उत्तराधिकारी राज्य माना गया? आंसर रूस। सोवियत संघ के विघटन का क्या परिणाम हुआ? दूसरी दुनिया का अंत। नेक्स्ट क्वेश्चन, शॉक थेरेपी का मॉडल किस पर लागू किया गया? साम्यवादी देशों पर लागू किया गया था शॉक थेरेपी का मॉडल। बहुध्रुवीय विश्व का तात्पर्य है विश्व में कोई महाशक्ति न हो। शीत युद्ध सबसे बड़ा प्रतीक थी। इसका आंसर होगा बर्लिन दीवार का खड़ा किया जाना। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रथम खाड़ी युद्ध किसे कहा जाता है? इराक, कुवैत, अमेरिका की लड़ाई को।
शीत युद्ध के बाद विश्व की सबसे बड़ी शक्ति के रूप में किसका उभार हुआ? America. Next question, operation desert storm में मुख्य सेना किसकी थी? अमेरिका की। नेक्स्ट क्वेश्चन, खाड़ी युद्ध को कंप्यूटर युद्ध क्यों कहते हैं? इसमें स्मार्ट बमों का प्रयोग किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, न्यूयॉर्क स्थित वर्ल्ड ट्रेड सेंटर पर आतंकवादियों का हमला कब हुआ? सितंबर 2001 को हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन, अमेरिकी रक्षा विभाग का मुख्यालय को किस नाम से जाना जाता है? पेंटागन के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, खुले द्वार की नीति से किस देश ने अद्भुत प्रगति की और अगले सालों में एक बड़े आर्थिक ताकत के रूप में उभरा है? इसका आंसर चीन। सन 1949 में गठित यूरोपीय परिषद की स्थापना क्यों हुई थी? राजनीतिक सहयोग के लिए। नेक्स्ट, सन 1978 में ओपन डोर खुले द्वार की नीति किसने चलाई? देंग शियाओपिंग ने चलाई। मार्शल योजना के तहत 1948 में किस सहयोग संगठन की स्थापना की गई? यूरोपीय आर्थिक सहयोग सहयोग संगठन की। भारत पाकिस्तान के मध्य सिंधु नदी जल संधि कब हुई? आंसर 1960 ईस्वी में हुई थी। किस देश ने सन उन्नीस सौ इक्यानवे में पूरब की ओर चलो की नीति अपनाई? भारत ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में न्यायाधीशों की संख्या है? इसका आंसर होगा पंद्रह। नेक्स्ट, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में न्यायाधीशों का कार्यकाल है नौ वर्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत संयुक्त राष्ट्र संघ में कब शामिल हुआ? तीस अक्टूबर 1945 को। संयुक्त राष्ट्र संघ का गठन मानवता को स्वर्ग पहुंचाने के लिए नहीं बल्कि उसे नरक से बचाने के लिए हुआ है। डेग हैमरशोल्ड का कथन है ये। अंतर्राष्ट्रीय अणु ऊर्जा अभिकरण की स्थापना कब हुई? उन्नीस सौ सत्तावन में। क्यूबा संकट किस वर्ष उत्पन्न हुआ? उन्नीस सौ बासठ में। शांति निर्माण की विधि का प्रयोग सर्वप्रथम कहाँ हुआ? कांगो के गृह युद्ध में हुआ। वर्ल्ड सोशल फोरम की पहली बैठक किस देश में हुई? ब्राजील में। कितने देशों द्वारा जैविक हथियार समझौते बीडब्ल्यूसी पर हस्ताक्षर किए गए? एक सौ पचपन देशों द्वारा। किसने कहा था हम संयुक्त राष्ट्र के बिना आधुनिक विश्व की कल्पना नहीं कर सकते? जवाहरलाल नेहरू ने कहा था। क्योटो प्रोटोकॉल किससे संबंधित है? इसका आंसर होगा ग्रीन हाउस गैसों का उत्सर्जन। एमनेस्टी इंटरनेशनल का संबंध किससे है? मानव अधिकारों की रक्षा से। विश्व व्यापार संगठन डब्ल्यूटीओ का मुख्यालय कहाँ है? जिनेवा में।
तीन जुलाई उन्नीस सौ बहत्तर शिमला समझौता पर किस किस नेताओं ने हस्ताक्षर किए? लाल बहादुर शास्त्री और अयूब खां। सन उन्नीस सौ पचपन में एफ्रो एशियाई सम्मेलन कहाँ संपन्न हुआ? इंडोनेशिया में संपन्न हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन, फरक्का समझौता का संबंध किससे है? इसका आंसर होगा भारत बांग्लादेश से।